इकट कहवाले से चप्टर नेंबर 4, Quadratic Equations में हमारे पास ये Lost Topics हैं जो है 3 Cube Roots of Unity in Its Properties, 4 Fourth Roots of Unity in Its Properties हम देखते हैं जी MCQ से ही स्टार्ट करते हैं और सबसे पहला हमारे पास जो MCQ है वो अगर मैं यहां पे पेस्ट कर दूँ तो हमारे पास है जी Value of Omega Square is माइनस 1 प्लस आयोटा स्क्वेर रूट 3, माइनस 1 माइनस आयोटा स्क्वेर रूट 3 और C option है माइनस 1 माइनस आयोटा स्क्वेर रूट 3 रूट 2 और माइनस 1 माइनस प्लस आयोटा स्क्वेर रूट 3 रूट 2 अब हम तो यहां पे डिरेक्टली बता सकते हैं कि हम यह जानते हैं कि आप्शन क्या होगा C होगा विकर्स हमारे पास जो 3 रूट साते हैं यूटी के उसमें सबसे पहला उन रूट को गर हम पाइनट रूट करना चाहरे हैं सबसे पहले तो यह बात है हम इस ही यहां पर इन रूट को स्वल्व कर लेते हैं यानि क्यूब रूट अफ इनोटी का मतलब है अगर X क्यूब इस इकूल टू 1 हो तो what are the roots of this X यानि X की यहां पर क्या क्या values आ सकती है जिनका क्यूब लेने से हमारे पास जवाब 1 आ जाए तो हम उसको solve करने के लिए X क्यूब माइनस 1 हो जाए X क्यूब इधर प्लस 1 है इधर आके हो जाएगा माइनस 1 इस इकूल टू 0 और उसके बाद यहां पर यह एक्यूब और माइनस B क्यूब का फर्मूला है जो के यहां पर हम उसको study कर सकते हैं मैं थोड़ा सा drag down करूं उसको तो यह बन जाएगा जी X क्यूब यहां पर देख सकते हैं A Q A Q और माइनस B Q जो के expand करो तो हमारे पास बनता है किसके इकूल आजाएगा यहां जीगा यहिनी is equal to 0 यहां जेगा A minus B उसके बाद A square प्लस B square स्वारी A square प्लस AB और प्लस B square जो के 1 का square है इस इकूल टू 0 यह있 एक्यूल यह फर्मूला आप जानते हैं मैं यहां पर लिख भी देता हूँ अगर आपको यह फर्मूला याद नहीं है a cube minus b cube यह किसके इकल होता जी a minus b और उसके बाद a square plus a b plus b square a square plus a b plus b square इस जिस्ट एक आपकी यादाश के लिए मैंने यहां पर लिख दिया चलना जी अब हम देखते हैं कि एक तो इसका root यह रहे either x minus 1 equal 0 जहां से एक root आगया इसका x is equal to 1 so x is equal to 1 is the 1 root दूसरा मैं रपास बन रहा है x square plus x plus 1 is equal to 0 factorization possible नहीं है अगर मैं इसको quadratic formula से solve करूँ x is equal to या जाएगा minus b plus minus square root b square minus 4ac यह square root में है divided by 2a तो यह आज एक जी minus b minus b का मतलब है कि यह हमारे पस b है जो कि 1 है ठीक है a b 1 है और c b 1 है तो minus 1 plus minus square root 1 का square 1 minus 4 into 1 into 1 4 ही होता है divided by 2a 2 into 1 2 ही होता है ठीक है तो minus 1 plus square root of minus 3 1 minus 4 का मतलब है minus 3 over 2 अब इसमें यह basically 2 root है इसमें एक को हमने नाम दे दिया minus 1 plus square root minus 3 over 2 इसको हमने नाम दे दिया omega यह क्या है omega और उसके बाद minus 1 minus square root minus 3 over 2 यह क्या बन जाएगा फिर minus यह बन जाएगा omega square इसका मतलब जो तीन roots है एक root है यही यही चीज़ मैंने यहां पे शोकी आपको यही चीज़ मैंने यहां पे आपको बताई है कि हमारे पास जो value of omega square होगी वो बड़ी simple है कि one is the first root दूसरा plus के साथ है यानि मतलब क्या हुआ कि फिर यह omega है इसका मतलब है this is omega and this is omega square तो option c is the right option यह option d है हमारे पास लेकर option c is the right option इसी तरह से अगर वो यह पूछ ले कि what is the value of omega तो omega की value के लिए फिर आप option d को select कर देंगे इस तरह से हम कुछ further mcqs देखते है mcqs यह हमारे पास omega raised to power 109 is equal to what यह अगर omega की power 109 ले जाए तो वो इन चार options में किसके इकलोगा सबसे पहले तो आप इस बात को clear कर लें कि यह जो minus 1 minus iota square root 3 by 2 लिखा हुआ है इसको हम जो है वो omega omega square के कहते हैं और इसको हम क्या कहते हैं यानि और omega square या और omega सबसे पहले भी हमने इस पर बात की कि यह value को हम omega square का नाम देते हैं और इसे हम omega कहते हैं तीक है और इसका मतलब है जो 1 के 3 roots यानि cube root of unity की बात करें तो एक 1 है एक omega square है और एक omega है अब हम यह बात भी जानते हैं अगर 1 multiplied by minus 1 minus iota square root 3 by 2 into minus 1 plus iota square root 3 by 2 आप इसको तीनों roots को multiply करें तो वारे पास क्या जवाब आएगा 1 जवाब आएगा that means के 1 times omega times omega square जो है जो किसके एकल होता है omega cube के एकल होता है यह किसके एकल होता है 1 के एकल तो यह property आपने याद रखने है कि product of जो तीनों roots है ठीक है उनका जवाब आएगा वो क्या आएगा हमारे पास 1 ठीक है चलने जी अब इस चीज़ को जहन में रखते हुए हम यूं लिख सकते हैं omega की power omega की power यह उमेगा 109 अगर मैं इसको omega की power 3 की whole power कितनी कर दूँ 109 को अगर मैं 3 के साथ divide करूँ तो ने रबोर्ट में क्या हो सकता है 3 3s are 9 3 3s are 9 10 minus 9 1 9 down और 3 6s are 18 3 6s are 18 19 minus 18 इसका मतलब है omega 3 की power अगर मैं 36 ले लूँ और 7 times omega कर दूँ 7 times क्या कर दूँ omega कर दूँ so this will be equal to omega 109 चुके omega 3 की power 36 बन जाएगी 108 और times 1 omega तो 109 तो that makes sense अब ये मैंने क्यों किया because मेरे पास ये मैंने ये वाला step मैंने इसलिए perform किया कि मेरे पास जो known value है इसमें वो किसकी है वो सिर्फ omega cube की है या omega square की है या omega की है तो omega cube जो है I know कि omega cube किसके एकल होता है 1 के एकल होता है तो 1 की power 36 1 को जतनी times मर्जी multiply किया जाए वो 1 ही रहता है तो 1 times omega is omega So which is omega? Omega is option D So I'll select option D तो option D जो है वो मेरे पास right answer होगा Don't worry यहाँ पे again students को जो confusion आती है वो क्या आती है कि वो उन्होंने omega की जगा वो value दे दियू यानि जो complex number या complex root है वारे पास उसकी जो value है उसने omega की जगा वो लिख दी है और हम confuse होगे जबकि हमने मैंने question को स्टार्ट करने से पहले यह बात की कि हमें इनकी जगा replace करना है omega square and omega उसके बाद हम question को स्टार्ट करते है ताकि अगर omega यानि इस form में answer आए तब यह में पता हो omega की form में answer आए तब यह हम answer को जो है वो बड़े अराम से उसको fine note कर सके हम next question देखते है next mcqs हमारे पास किस तरह के हैं question है जी question है हमारे पास omega raise to per 10 plus omega raise to per 11 plus omega raise to per 12 is equal to what चार option है a, b, c, and d अब देखें इन चार options को solve करने से पहले again हमने बात कर ली product of जो तमाम roots जो है cube roots of unity है उनका product is equal to 1 होता है which is equal to omega cube यानि omega cube is equal to 1 है हमने यह नहीं देखा कि अगर हम तीनों roots का यानि 1 plus 1 minus यानि 1 plus iota square root minus 3 divided by divided by 2 और इसी तरह से इसी तरह से हमने देखा जी यानि यहाँ पर आपको याद रहे कि मैं जो number लिख रहा हूँ यानि 1 या जो हमने जो इसके roots लिखें है इसमें यहाँ पर मैंने एक छोटी से mistake किया minus 1 minus 1 plus iota square root minus 3 over 2 minus 1 minus iota square root minus 3 over 2 अगर मैं इसको simplify कर लूँ सुरी यहाँ पर plus 3 ही हो गए मैं यहाँ पर minus 3 लिख रहा हूँ iota मने लिख लिया तो अगर यह 3 roots की बात की जाए 3 roots की बात की जाए और इन 3 roots को मैं अगर add करूँ तो I'll get 0 यह आपका homework है यह आप जानते भी है ठीक है तो यह property है यहाँ अगर cube root of unity को add किया जाए यहाँ तीनों इसके roots को add किया जाए तो we always get 0 इसका मतलब है other words में हम यह बात करें other words में हम यह बात करें कि one plus omega plus omega square जो है that is going to be equal to 0 यह हम यह भी इससे further properties drive कर सकते हैं अगर one plus omega plus omega square is equal to 0 है so we can say one plus omega is equal to minus omega square है या one plus omega square is equal to minus omega है या omega plus omega square is equal to minus one है so there are lot of properties जो हम यहाँ से deduce कर सकते हैं लेकर अगर हम question की तरफ चलें तो question क्या है omega raise to power 10 plus omega raise to power 11 plus omega raise to power 12 so I can write omega 10 को लिख सकता हूँ omega raise to power 3 जो known value है product of all the roots equals 1 वाली तो omega raise to power 3 की power 3 किया जाए तो यह बनता है 9 और 7 omega तो यह बने break करके लिख दिया omega 10 को अगर omega 11 को break करना है तो 3 की power 3 और 7 omega का square आ जाएगा ठीक है और omega 12 को break करना है तो omega 3 की power 4 ठीक है अब यहां पर देखे बहुत सिंपल सी बात है omega 3 which is equal to 1 which is equal to 1 मैं red के साथ इसको replace कर दूँ फर्ज करने यह 1 है ठीक है 1 1 का cube 1 ही होता है 1 का cube 1 ही होता है 1 का cube again 1 होता है और omega cube 1 की power 4 कर ले तो वो भी 1 होगी तो यह basically बनता है omega into 1 omega plus omega square और plus 1 तो यह मैंने भी बात बताई omega plus omega square plus 1 is equal to 0 so the best option would be equal to 0 हमारे पास इसमें best option क्या है 0 which is option B तो इस तरह से आप B को मा कर देंगे further हम MCQ देखते है question है जी हमारे पास which one is true यानि हमारे पास यहां पर available जो options उसमें कौन सी true है omega equals 1 over omega square omega square equals 1 over omega omega cube equals 1 या all ठीक है अब जो हमने product की बात की हमने बात की product of all the roots यानि cube product of all the cube roots of unity is equal to 1 है अगर m w cube is equal to 1 है that means w times w square is equal to 1 है अगर ऐसी बात तो omega जो है omega यानि omega sorry 1 over omega square के equal है omega square equal 1 over omega के है या omega cube equal 1 है तो यह मनें सारी इसी property से deduce की तो आप देख लें this is statement number A which is this one statement number B जो के है ये है statement number C जो के ये है इसका मतलब है I would go for all because all these statements are correct so I'll select option D तो मेरा जो best option होगा best answer होगा वो क्या होगा option D इसी तरह से हम कुछ further MCQs देखते है MCQs जी मारे पस cube root of minus 64 R A option is this B is this C जो option है वो ये है और D option हमारे पस ये है अब हम जानते हैं मैं तो इसको अगर आप थोड़े से practice पहोंगे तो आप इसको like 10 seconds के अंदर कर सकते है जो कि मैं आपको short को ये बताऊँगा अब हम इसको understand करते है कि करेंगे किस तरह यानि वो किये कह रहा है कि X cube is equal to अगर minus 64 हो तो बताएं कि X की यहाँ पे क्या value रखी जाए क्या वो three roots हो सकते है जिनको यहाँ पे put करने से हमारे पास जवाब minus 64 आजए हम इसको simplify कर लेते है X cube plus 64 equals 0 that means कि मैं यहाँ पे करूँगा X cube plus 4 का cube equals 0 जो कि बनता है फर्मूला के मताबिक हमने अभी बयान किया है X plus 4 उसके बाद आगया A square minus A यानि minus 4X और plus 4 यानि B square plus 16 plus 16 is equal to 0 अब हम बात करते है इधर X plus 4 equal 0 ठीक है and X square minus 4X या और X square minus 4X plus 16 is equal to 0 अब अगर X plus 4 equal 0 तो X equal to minus 4 आ जेगा इसका मतलब है अगर एक root minus 4 है तो यह option automatically eliminate हो जाएगी यह option भी automatically eliminate हो जाएगी यह option भी automatically eliminate हो जाएगी तो इसमें पहला root 4 फूर बता रहा है अब competition है इसके अंदर और इसके अंदर ठीक है which one is correct इसके लिए हम इसको solve करेंगे इसको solve करेंगे करने का मतलब क्या है अगर मैं x is equal to minus b minus b मेरे पास itself minus है यानि minus b अगर आप देखें तो minus b मेरे पास है ही minus तो minus into minus 4 plus minus square root b square यानि minus 4 का square 16 और minus 4 का square 16 तो minus b square ठीक है minus 4 is c 4 into a is 1 और c is 16 divided by 2a 2 into 1 तो या अगर आप इसको simplify कर लें तो आप देख सकते हैं मेरे पास बन जेगा x is equal to 4 plus minus square root यह बन जेगा 16 minus 48 divided by divided by 2 यह बन जेगा 4 plus minus 16 देखें इसको मैं लिख सकता हूँ इसको मैं यहां पर लिख लूँगा 16 minus 48 जो बनता है sorry 16 minus 16 is 64 यहां पर हमने छोटी सी mistake की है 16 minus 64 जो बन जेगा minus 48 और minus 48 को मैं लिख सकता हूँ इसको मैं लिख सकता हूँ minus 16 यह minus 16 multiplied by 3 ठीक है तो यह भी minus 48 बनता है divided by 2 तो यहां से आप देख सकते हैं 4 plus minus अगर हम जो है वो 16 को बाहर निकाले तो बन जेगा 4 square root minus 3 divided by 2 अगर यहां से 4 common ले ले अगर मैं यहां से 4 common ले लूँ तो यह आजेगा यह मेरे पास आजेगा 1 plus minus square root minus 3 by 2 minus 3 by 2 अब चुके हमारे पास वो क्या होता है वो negative में होता है तो अगर मैं negative रिडूश करा हूँगा तो negative बाहर आएगा वो negative मुझे बाहर भी लगाना पड़ेगा and negative will come inside यहां पे भी आएगा तो बन जाएगा अब यह omega square और omega बनता है minus 4 एक बन जेगा minus 4 omega और एक बन जेगा minus 4 omega square तो इसका मतलब क्या हुआ कि मेरे पास जो roots होंगे वहोंगे minus 4 minus 4 omega और minus 4 omega square जो कि मेरे पास available options में है option number C तो I'll pick option number C is the right answer तो इसका मतलब है कि चारों के सारे roots negative में मैंने बात की थी आपको short way बदाने की ठीक है short way बहुत असान है जब आपने यहाँ वे अगर plus में है यहाँ पर देगे अगर x q plus 4 में है 4 q में है तो यहाँ पर 1 हो तो आपके पास आता है 1 omega याई अगर plus में हो 1 omega और omega square तो अगर यहाँ पर 4 में आगया तो इसका मतलब है इसका मतलब है याई अगर यह माइनस हो यहाँ पर अब जो कि यहाँ पर plus है तो minus 1 minus omega minus omega square जबके यहाँ पर आप वो चीज़ बन जाएगी minus 4 याई उतने times minus 4 minus 4 omega and minus 4 omega square तो यह simple सी हमारे पास इसके solutions हैं जिनके तरू हम बहुत short way में चीज़ों को understand कर सकते हैं कि हम हमारे पास जो roots होंगे वो क्या होंगे provided that कि अगर आप इस lecture को go through करते हैं thoroughly और इसकी proper practice करते हैं तो यह question आपके लिए कदरे आसान हो जाएंगे अब हम चलते हैं next हमारे पास fourth root of unity या उसकी property से मतलिक ठीक है हमारे पास उससे मतलिक हमारे पास क्या MCQs है या क्या available हमारे पास content पड़ा हुआ है question ने दी four fourth roots of 16 are option number A is this B ये है C option ये है और D option ये है तो सबसे परे देखते है four fourth root से क्या मराद है मतलब कि x raised to per 4 is equal to 16 हो तो what are the possible values of x यहाँ पर insert की जाए और उनको solve करने से जवाब हमारे पास क्या आजाए 16 आजाए ठीक है अब इसको गर हम simplify करते है तो बन जाएगा x4 minus 16 is equal to 0 यह बन जाएगा x4 minus 4 या चले x4 और minus यहाँ पर देखे x4 और minus 16 is equal to 0 में लिख दिया अब यह बन जाएगा x4 or minus 4 का 4 का या यू लिख सकते है यू लिख सकते हैं हम इसको x4 minus 4 का square is equal to 0 अब इसको simplify कर ले इसको simplify कर लेते हैं चले जी मैं color different select कर लूँ यह बन जाएगा x square का square minus 4 square is equal to 0 यहाँ बन जाएगा 1 दफा a plus b into a minus b x square minus 4 is equal to 0 and x square plus 4 is equal to 0 यहाँ बहुत simple x square minus 4 का मतलब x square is equal to plus 4 and x is equal to x is equal to plus minus 2 x is equal to plus minus 2 1 दफा plus 2 and 1 दफा minus 2 इसका मतलब है यह option eliminate हो गई ठीक है इसके बाद यह option पर eliminate होगी none नहीं हो सकता और यह option पर eliminate होगी तो automatically हमारे पास available option में c is the right answer लेकिन मैं फिर भी further इसको करूँगा what are the other two roots तो obviously 2 iota minus 2 iota होगी कैसे x square is equal to minus 4 अब यहाँ पर complexity आ जाती है हमारे पास x में कोई भी ऐसा real number नहीं है जो यहाँ पर put करने से मारे पास answer negative y so obviously I have negative number so I would say x square is equal to square root minus 4 square root की जगा minus 4 की जगा लिख दूमा अगर because minus 1 होता iota square तो iota square into 4 तो यहाजएगा plus minus 2 iota plus minus plus minus 2 iota जो के एक दफ़ा plus 2 iota है और एक दफ़ा minus 2 iota है so c is the right option इस तरह से हम fourth जो roots है I mean जो हमारे पास four fourth roots of किसी भी number के हम find out कर सकते हैं ठीक है इसी तरह से मैं कुछ further mcqs लेता हूँ या कुछ further properties की बात करते है हम से क्यू है मरबजी product of four fourth roots of 64 क्या है a option है one b option है minus one c option है four or d option है minus 64 अब इसमें एक बात अपने याद रुखनी है कि one जो है sum of cube root of unity की बात हम करते हैं लेकिन ये product of four fourth root of क्या है product of यानी हासिल जरब किसका 64 का तो अगर हम 64 के four roots बनाते है x raised to power four is equal to 64 that means x4 minus 64 is equal to zero ठीक है x square का square minus 64 is equal to zero या minus 8 का square simple minus 8 का square तो ये a square minus b square formula बन गया या गया एक दफा a plus b is equal to zero a minus b is equal to zero अगर x square is equal to 8 करते हैं तो x आ जाएगा हमारे पास plus minus 2 square root 2 और अगर x square plus 8 is equal to zero करते हैं तो ये आ जाएगा x is equal to आ जाएगा plus minus 2 square root 2 आयोटा ठीक है तो जाएगा हैं ये तो चार रूट साथे हैं वह है ये हमने बताना है किसका प्रोड़क्र क्या आएगा तो देखें 2 times मारे चलें सिर्फ पहले numbers को multiply करें sign बाद में देखते हैं 2 times 2 times 2 times 2 तो यह बन गया 4 times 2 यानि 2's are 4, 8 and 16 16 तो यहां से आ गया ठीक है 16 यहां से आ गया और square root 2 into square root 2 again 2 और square root 2 into square root 2 यह भी 2 तो यह भी बन गया 4, 16, 4's are 64 64 तो number आ गया sign क्या बनते हैं minus into minus plus और iota into iota iota square root 2 minus again minus so this is going to be minus 64 so मेरा जो best option होगा वो क्या है D, so D is my best option अब यहां से जो मेरे पास another information आती है वो क्या है कि sum of all the 4 4th roots of unity is 0 unity के जिसके होते हैं 1, minus 1 or sorry मैं minus iota लिख रहा हूं 1, minus 1 और iota and minus iota तो obviously बात है कि अगर आप देखें कि इस case में जो roots आ रहे हैं वो conjugates हैं यानि सबसे बात है कि जो मारकस real roots है unity के अंदर ही यानि 1 के 4, 4th roots के अंदर उसके जो real roots हैं जो 2 हैं 1 और minus 1 तो दोनों एक दूसरे कर negative है एक दूसरे कर additive inverse हैं क्या है additive inverse और जो complex हैं वो दोनों एक दूसरे का conjugate हैं क्या है conjugate यानिस बात हमने याद रखनी है पर हमने यह बात भी की कि real roots में जो real roots हैं 4th roots of unity के 4th roots of unity के अंदर वो क्या हैं एक दूसरे का conjugate एक दूसरे का additive inverse हैं और जो complex है वो conjugate हैं तो यह कुछ हमारे पास chapter 4 के अंदर से mcqs आ सकते हैं जिनके अंदर हमने मुख्लिफ topics को मुख्लिफ हवाले से study किया